नमस्कार दोस्तों पतला करती है और फेफडों में जमा बलगम को बाहर निकालने में मदद करती है और खांसी को ठीक करती है इसके अलावा अस्थमा और COPD से पीडित व्यक्तियों को भी डॉक्टर ब्लुकोफ सिरप को लेने की सला दे सकते हैं ब्लुकोफ सिरप वायुमारक की मास पेशियों को रिलाक्स करके और फेफडों के सांस लेने के रास्ते को चौड़ा करती है ब्लुकोफ सिरप को लेने के बाद फेफडों के वायुमारक चौड़े हो जाते हैं जिसकी वज़ा से अस्थमा और COPD से पीडित व्यक्तियों को सांस लेने में आसानी हो जाती है ब्लुकोफ की वज़ा से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में blue cough syrup की वज़ा से कुछ side effects हो सकते हैं जैसे मुं में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, घबराहट होना, चक्कर आना, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, नीन्द अधिक आना या नीन्द कम आना, उल्ती आना और उल्ती आने का मन होना, पसीना अधिक आना, दस्त होना, भूक कम लगना, छाती में जलन होना और मुं क जोकोफ के स्वाद में बदलाव होना आदी साइट इफेक्स ब्लू कोफ सिरुप की वजह से हो सकते हैं अब हम डिसकस करेंगे की ब्लू कोफ सिरुप को कैसे लेना रेक्केुमेंड़ होता है ब्लू कोफ सिरप को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है। आम तौर पर 2 साल से लेकर 6 साल तक के बच्चों को डॉक्टर 2.5 मिलिलिटर ब्लू कोफ सिरप को दिन में 3 बार लेने की सला देते हैं। ब्लू कोफ सिरप की डोज, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको ब्लू कोफ सिरप को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको व उम्र के बच्चों को ब्लू कोफ सिरप को देना रेकिमेंड़ नहीं है। इसलिए दो साल से कम उम्र के बच्चों को ब्लू कोफ सिरप को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं देना चाहिए। बल्गम को बाहर निकालने के लिए और खांसी को जल्दी ठीक करने के लिए आपक बर्फ व ज्यादा ठंडे पानी का सेवन नहीं करना चाहिए। लगातार ज्यादा लंबे समय तक ब्लू कोफ सिरप को लेना रेकमेंड़ नहीं होता है। अगर आपको ब्लू कोफ सिरप को लेते हुए एक सब्ता से भी अधिक का समय हो चुका है और आपकी खांसी अभी तक ठीक नहीं हुई है तो आपको डॉक्टर से दोबारा परामर्श लेना चाहिए ताकि आपका डॉक्टर खांसी होने के कारण का पता करने के लिए दोबारा से जांच करवा सके वैसे ज्यादातर व्यक्तियों में ब्लू कोफ सिरप को लेने के बाद ज्यादा नीन नहीं आती है लेकिन यदि किसी व्यक्ति को ब्लू कोफ सिरप को लेने के बाद नीन अधिक आती है या चक्कर आते हैं तो ऐसे व्यक्तियों को ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्पता की आवशकता होती है ब्लू कोफ सिरब के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि ब्लू कोफ सिरप के साथ शराब का सेवन करने की वज़ा से साइड एफेक्ट्स होने का जोखे मधिक हो जाता है और नींद आने की समस्या बहुत ज्यादा गंभीर हो सकती है ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा होने पर और कोई दिल से संबंधित बीमारी होने पर ब्लू कोफ सिरप को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्टर की सलाह के बिना ब्लू कोफ सिरप को नहीं लेना चाहिए अगर किसी व्यक्ति को ब्लू कोफ सिरप या इसके किसी भी इंग्रीडेंट से एलरजी है तो ऐसे व्यक्तियों को ब्लू कोफ सिरप का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए ज्यादातर डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ब्लूकोफ सिरप को न लेने की ही सलाह देते हैं इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ब्लुकोफ सिरप को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ब्लू कोफ सिरप को नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका ब्लू कोफ सिरप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं